Power star pawansingh bhojpuri के उन कलाकारों में शामिल हैं तो हमेशा सुर्खियों में रहते हैं। वाद विवाद तो बात की बातें हैं, लेकिन इनकी अफेयर, जो कि ये अफेयर कर चुके रहते हैं, जिन्हें बीते लगभग दशक बीत चुके हैं, वो भी सुर्खियों में आ जाते हैं। तो चलिए बात करते हैं रीना रानी की, जिन्हें पवन सिंह की पहली पत्नी तक बताया जाता है। जी हाँ, काफ़ी लोगों का मानना है कि पवन सिंह ने अपने परिवार को बताए बगैर जब वो मुंबई में नए नए आए थे तब वो रीना रानी के प्यार में पड़ गए थे और उन्होंने उनसे शादी कर ली थी। ये शादी महज चार महीने ही चली थी और ये दोनों सेपरेट हो गए। बाद में ये भी कहा गया कि पवन सिंह ने सेपरेशन के बाद रीना रानी को एक फ्लैट और भारी भरकम एलिमनी के तौर पर पैसे भी दिए थे। खैर, इनसे तो हम पर्दा नहीं उठा सकते क्योंकि इसकी सच्चाई पवन और रीना रानी ही बता सकते हैं। लेकिन अब रीना रानी का हाल ही में एक इंटरव्यू सामने आया है जिस पर उन्होंने कई सवालों के जवाब बड़ी बेबाकी तौर से दिया है। उनका कहना है कि पवन सिंह के साथ उनका कभी कोई लिंकअप रहा ही नहीं। पवन सिंह से उनकी मुलाकात आज से तकरीबन दस से बारह साल पहले हुई थी, जब वो उनके फिल्म में उनकी मां का किरदार निभाने पहुंची थी और वहीं उनसे उनकी पहली मुलाकात थी। पवन सिंह उनके फेवरेट सिंगर हैं। पवन सिंह के लाइफ में चल रहे अपडेट को वो सोशल मीडिया से ले देती हैं और वो चाहती हैं कि आगे भी पवन सिंह के फिल्मों में उनके माँ का रोल करें। अफेयर की बात पूछे जाने पर उनका सीधा जवाब था कि आप अगर लाइमलाइट में हैं तो आपको इन सब चीज़ों की आदत डाल लेनी चाहिए क्योंकि ये सारी चीज़ें आपको कॉम्प्लीमेंट के तौर पर मिलती हैं। लेकिन पर्सनल लाइफ में जिस इंसान के साथ जैसा होता है वो इंसान उसे फेस करता है, झेलता है। साथ ही रीना रानी ने यहाँ पवन सिंह के और ज्योति के तलाक के बारे में भी जब उनसे सवाल किया गया तो उन्होंने ये कहा कि इसकी बेहतर हकीकत ज्योति सिंह या पवन सिंह ही बता सकते हैं क्योंकि इस चीज़ को वो पर्सनली हैंडल कर रहे हैं। साथ ही आगे भी बात करते हुए पवन सिंह के साथ काम करने की इच्छा जताई है, लेकिन अपने लिंकअप के बारे में उन्होंने ये कहा कि ये सरासर कोरी अफवाह है। यानी कि आप ये कह सकते हैं तकरीबन दस से बारह साल बाद इस बात से पर्दा उठाया है एक्ट्रेस रीना रानी ने। क्या कहेंगे आप हमारे इस रिपोर्ट के बारे में? कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर कीजिए।